भारतिय राष्ट्रिय भुक्तान निगम, NPCI ने Unified Payments Interface, UPI की लेंदेन सीमा में बदलाव करते हुए इसे बढ़ा कर 5 लाख रुपेये कर दिया है पहले UPI के माध्यम से एक बार में की जाने वाली भुक्तान सीमा 2 लाख रुपेये तक थी नई भुक्तान सीमा को लागू कर दिया गया है, जिससे UPI उप्योग करता अब चुनिंदा कैटेगरी में 5 लाख रुपेये तक का लेंदेन कर सकेंगे क्या UPI की नई सीमा सभी के लिए उपलब्ध होगी? UPI की नई सीमा सभी प्रकार के लेंदेन के लिए उपलब्ध नहीं होगी यह सीमा केवल चुनिंदा कैटेगरीज के E0 ले लागू की गई है, जैसे नमबर वन, टैक्स भुक्तान अब आप अपने टैक्स का भुक्तान UPI के माध्यम से 5 लाख रुपए तक कर सकते हैं नमबर दो, Education Fees स्कूल, कॉलेज या विश्व विद्याले की फीस का भुक्तान इस नई सीमा के तहत किया जा सकता है अस्पतालों के बड़े बिलों का भुक्तान भी अब UPI से 5 लाख रुपए तक हो सकेगा शेयर बाजार में आईपियो के लिए भी UPI के माध्यम से 5 लाख रुपए तक कर निवेश किया जा सकता है सरकारी, सेवाएं विभिन सरकारी, सेवाओं के लिए बड़ी राशिका भुक्तान UPI से किया जा सकेगा हालांकि रोज मर्रा के लेंदेन जैसे की छोटे व्यापारी, दुकानों में खरीदारी या निजी भुक्तानों के लिए अभी भी पुरानी सीमा दो लाख रुपे ही लागू रहेगी क्यूं बढ़ाई गई UPI की सीमा UPI की सीमा बढ़ाने का उद्देश्य उप्योग करताओं की बढ़ती मांग को ध्यान में रखते हुए डिजिटल भुक्तान के अनुभव को और अधिक सुविधा जनक बनाना है इस कदम से उन लोगों को खास फाइदा मिलेगा जो अकसर बड़े भुक्तान करते हैं NPCI ने सीमा को बढ़ाने से पहले कई महत्वपूर्ण पहलूँ पर विचार किया जिसमें डिजिटल भुक्तान का तेजी से बढ़ता हुआ ट्रेंड सुरक्षित लेंदेन की आवश्यक्ता और उप्योग करताओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करना शामिल था बड़े लेंदेन को सुगम बनाना बड़ी रकम के लेंदेन को सुगम और सुरक्षित तरीके से करने के लिए यह सीमा बढ़ाई गई है अब लोग बिना किसी परिशानी के महत्वपूर्ण सेवाओं के लिए UPI का उप्योग कर सकते हैं सरकारी सेवाओं के लिए सहूलियत सरकार द्वारा Digital India के तहद सेवाओं को आनलाइन और आसान बनाने की दिशा में ये एक और महत्वपूर्ण कदम है सरकारी टैक्स और फीस का भुगतान अब सीधे UPI के माध्यम से किया जा सकता है सुरक्षा और गोपनियता UPI का उप्योग करते समय उप्योग करताओं की सुरक्षा सर्वोच प्राथमिकता है NPCI ने इस नई सीमा के साथ सुरक्षा मानकों को भी और मजबूत किया है OTP, One Time Password, UPI PIN और Biometric प्रमानी करण जैसे सुरक्षा उपायों से यह सुनिश्चित किया जाता है कि आपके लेंदेन सुरक्षित है इसके अलावा बड़ी रकम का लेंदेन करते समय उप्योग करता को अलर्ट भी भेजे जाते हैं ताकि किसी प्रकार की गड़बड़ी न हो अन्य डिजिटल भुक्तान मोड पर UPI का प्रभाव UPI ने डिजिटल भुक्तान के परिद्रश्य को पूरी तरह से बदल दिया है पहले जहां लोग ग्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग का इस्तिमाल करते थे वहीं अब UPI इन सभी विकल्पों पर भारी पड़ रहा है इसका मुख्य कारण है इसकी सादगी, सुरक्षा और त्वरित सेवा इसके अलावा UPI के माध्यम से होने वाले लेंदेन पर कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं लगदा जबकि अन्य भुक्तान मोड पर अक्सर अतिरिक्त शुल्क देना पड़ता है हलांकि UPI की इस नई सीमा से बड़े लेंदेन में आसानी होगी कुछ चुनौतियां भी हो सकती है जैसे कि साइबर सुरक्षा और धोखा धड़ी से संबंधित मुद्दे डिजिटल प्रनाली की व्यापकता के साथ साथ ऐसे मामले भी बढ़ सकते हैं जिनसे निपटने के लिए NPCI और बैंकिंग संस्थाओं को सुरक्षा उपायों को और मजबूत करना होगा इसके बावजूर UPI की लगातार, बढ़ती, लोकप्रियता और लोगों का इस पर बढ़ता भरोसा ये दर्शाता है कि आने वाले समय में इस प्रणाली में और अधिक सुधार और सुविधाएं जुड सकती हैं जिससे भारती ये अर्थ व्यवस्था को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मजबूती मिलेगी भविश्य की ओर UPI न केवल भारत की डिजिटल भुक्तान प्रणाली को सशक्त बना रहा है बलकि अन्य देशों में भी इसकी तक्नीक को अपनाने पर विचार हो रहा है NPCI का यह कदम वैश्विक स्तर पर भारत को डिजिटल इनोवेशन के अग्रणी देशों में शामिल कर सकता है आने वाले समय में UPI की लेंदेन, सीमा और उपयोगिताओं का विस्तार होने की पूरी संभावना है जिससे यह वित्तिये लेंदेन का एक अभिन्न हिस्सा बना रहेगा UPI की 5 लाख रुपये की नई सीमा ने डिजिटल भुगदान के क्षेत्र में एक बड़ा बदलाव लाया है यह निर्णय उप भुगताओं और व्यापारियों के बीच अधिक पारदर्शिता, सुविधा और विश्वास को बढ़ाएगा डिजिटल अर्थ विवस्था की और बढ़ते, भारत के इस सफर में UPI का यह योगदान एक मील का पत्थर साबित हो सकता है जो आने वाले वर्षों में लेन देन की दुनिया को नए आयाम देगा